नमस्कार दोस्तों, मैं संजय चौधरी bubai और Tech Chala यूट्यूब चैनल में आप लोगों को फिर से स्वागत है दोस्तों। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैंने एक music theory के ऊपर ट्यूटोरियल शुरू करने वाला हूँ, एक सीरीज़ शुरू करने वाला हूँ। उसका दोस्तों आज ये फर्स्ट सीरीज़ है, मतलब फर्स्ट वीडियो है। और आज मैं Notes के जो पहचान है, मतलब कौन से नोट को पियानो में जो सफ़ेद और काला, मतलब वाइट एंड ब्लैक में जो कीज़ होता है, उस की का नाम क्या है, कितने सारे कीज़ है, ऑक्टेव क्या है और मेजर स्केल, माइनर स्केल, इसका बेसिक सा थ्योरी आज आपको मैं दिखाऊंगा, वो भी पूरा डिटेल के साथ। और इस नोट का नाम क्या है और जाने के वक्त और रिटर्न आने के बाद, जाने के वक्त मतलब सा से नी में जाने के वक्त और नी से फिर से जब वापस आएंगे सा तक, तब नोट का नाम कैसे चेंज हो जाता है दोस्तों, वो भी आज हम आपको दिखाएंगे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं मेरा डेस्कटॉप स्क्रीन के ऊपर और देखते हैं आज का ये फर्स्ट ट्यूटोरियल।
तो दोस्तों हम आ गए हैं मेरा डेस्कटॉप स्क्रीन के ऊपर और पहले हम लोग जाएंगे cakewalk पियानो रोल में। Cakewalk पियानो रोल मैंने खोल लिया हूं दोस्तों और इधर आप देख सकते हैं पियानो रोल का जो ऑप्शन है। इस पोर्शन में अगर आप नज़र डालेंगे तो यहाँ पर देखिए दोस्तों बहुत सारे कीज़ आपको दिखाई देगा, जिसमें से कुछ वाइट कीज़ है और कुछ ब्लैक कीज़ है। अब दोस्तों ये वाइट की और ब्लैक की देखिए, ये दो और तीन का सीक्वेंस में है और इसी वाइट की और ब्लैक की को मिला के कीबोर्ड बनता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों अब हम जाएंगे एक इमेज में और उधर जाके हम देखेंगे। अब दोस्तों वाइट की और ब्लैक की को समझ लेते हैं, ये वाइट की और ब्लैक की असल में है क्या। और यहाँ पर देखिए ये जो नीचे वाले नोट दिया गया है, ये, ये सब ये है वाइट की का नोट और ये है ब्लैक की का नोट। तो अभी समझते हैं वाइट की और ब्लैक की का जो नेम है वो क्या है दोस्तों। तो जो वाइट की है दोस्तों वो उसको न्यूट्रल नोट बोला जाता है। music theory में दोस्तों पियानो में अगर आपको की समझना है तो फिलहाल के लिए दोस्तों आपको यही समझ लेना होगा, यही जानना होगा कि ये जो सफ़ेद नोट है इसको न्यूट्रल नोट बोला जाता है और जो ब्लैक नोट होता है इसको फ्लैट या फिर शार्प में इसको बोला जाता है। अब इसका नेम हम थोड़ा बहुत जान लेते हैं। देखिए जो वाइट की है वो सी से शुरू होता है। किसी भी जगह पे, किसी भी पियानो में, मतलब कीबोर्ड में अगर आप देखेंगे तो ये जो कीबोर्ड का जो फर्स्ट नोट होता है दोस्तों वहाँ पर सी से शुरू होता है और सी तक एक ऑक्टेव उसको बोला जाता है और यही सीक्वेंस बार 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 आपको दिखाई देगा।
और अगर अगर आप ब्लैक की में नज़र डालेंगे दोस्तों तो देखिए ब्लैक और वाइट की का जो सीक्वेंस है वो है सी से मैं आपको दिखाता हूँ। सी से आप देखेंगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा, इस सी से यहाँ तक। तो देखिए पहले वाइट की आता है, उसके बाद एक ब्लैक की, उसके बाद फिर वाइट की, उसके बाद फिर ब्लैक की, फिर जो फिर ई और एफ दो नोट आता है जिसके बीच में कोई ब्लैक की नहीं है दोस्तों। फिर एक वाइट, उसके बाद ब्लैक, उसके बाद वाइट, उसके बाद ब्लैक, उसके बाद वाइट, उसके बाद ब्लैक, फिर से बी और सी आता है जिसके बीच में कोई ब्लैक की नहीं होता है दोस्तों। तो इसका जो सीक्वेंस है दोस्तों ब्लैक की का वो है टू प्लस थ्री, फिर से टू प्लस थ्री, फिर से टू प्लस थ्री। ये यही पूरा पियानो में मतलब पूरा कीबोर्ड के की में आपको दिखाई देगा। मैं अगर cakewalk में जाऊंगा तो भी वो भी आपको सेम ही दिखाई देगा दोस्तों। यहाँ पर देखिए, ये देखिए, मैं ड्रॉ करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए टू प्लस थ्री, फिर से टू प्लस थ्री। अगर मैं ऊपर चला जाऊंगा दोस्तों तो भी आपको सेम इस चीज़ ही दिखाई देगा। मैं थोड़ा ऊपर जाता हूँ, ये देखिए फिर से यहाँ पर two plus three and two plus three. तो ये सीक्वेंस में दोस्तों कीबोर्ड को सजाया जाता है। एक सी का जो डायग्राम है C major scalw का, इस डायग्राम को अभी एक बार समझ लेते हैं। अभी समझेंगे होल टोन क्या है और हाफ टोन क्या है। यहाँ पर W और H आपको दिखाई दे रहा है दोस्तों, two whole one half, three whole one half. तो ये होल टोन और हाफ टोन क्या है दोस्तों, देखिए दोस्तों, जिस नोट के बीच में ब्लैक की है उसको हाफ टोन माना जाता है। मतलब अगर आप यहाँ से यहाँ तक जाएंगे तो ये एक हाफ टोन हो गया, और यहाँ से यहाँ तक जाएंगे तो ये होल टोन हो गया। मतलब यहाँ से यहाँ तक हाफ, फिर यहाँ से यहाँ तक हाफ, और ये दोनों मिला के एक होल टोन बन जाता है दोस्तों। तो ई से एफ तक एक हाफ टोन हो गया क्योंकि इसके बीच में कोई ब्लैक की नहीं है, इसलिए यहाँ से यहाँ तक हाफ टोन हो गया। फिर यहाँ से हाफ, यहाँ से हाफ, यहाँ से हाफ और यहाँ से हाफ, लेकिन यहाँ से यहाँ तक ये फुल टोन हो गया दोस्तों, मतलब होल टोन हो गया। तो म्यूजिक को समझने के लिए फिलहाल के लिए आपको यही समझ लेना होगा व्हाट इज हाफ नोट और व्हाट इज फुल नोट. ये जो थ्योरी आपको नीचे दिखाई दे रहा है दोस्तों, two whole one half, three whole one half, ये मेजर स्केल का थ्योरी है दोस्तों। और जब मैं स्केल में जाऊंगा, स्केल के बारे में आपको समझाऊंगा, तब आपको स्केल के बारे में पता चलेगा। इसी फॉर्मूला से दोस्तों आपका, आप किसी भी मेजर स्केल का उसमें क्या-क्या नोट बजेगा वो आप निकाल सकते हैं बहुत ही इजीली। वो दूसरे एक दिन हम बताएंगे, दूसरा स्केल को लेके हम जब बात करेंगे तभी।
तो दोस्तों फिलहाल के लिए ये आप समझ लीजिए कि two whole one half, three whole one half. अब C major scalw को बारे में हम थोड़ा समझेंगे। C major scalw क्यों? C major scalw ऐसा स्केल है दोस्तों जहां पर सारे गामा पाधा निसा जो सात नोट है, इस सात नोट में दोस्तों सब व्हाइट की यूज़ होता है, मतलब न्यूट्रल नोट यूज़ होता है दोस्तों। यहाँ पर कोई फ्लैट नोट या फिर ब्लैक की यूज़ नहीं होता है, इसीलिए हम C major scalw को समझेंगे और इसमें थोड़ा बहुत प्रैक्टिकल भी करेंगे तो दोस्तों आपको समझने में ज़्यादा आसान हो जाएगा। अब दोस्तों नोट का नाम थोड़ा बहुत जान लेते हैं, कौन से नोट को कौन सा नाम में बुलाया जाता है। ये देखिए यहाँ पर दोस्तों नोट का नेम दिया गया है और नीचे ये स्टाफ नोटेशन है, ये दूसरे दिन समझाऊंगा, अभी स्टाफ नोटेशन का कोई काम नहीं है। हम लोग अगर पियानो में music theory को समझ लेते हैं तो स्टाफ नोटेशन का कोई ज़रूरत नहीं होता है दोस्तों। तो क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर देखिए मैंने बोला था ना सी की से कीबोर्ड शुरू होता है, तो यहाँ पर भी सी से शुरू हुआ है दोस्तों। यहाँ पर देखिए यहाँ से यहाँ तक पूरा ए बी सी डी आपको दिखाया गया है। तो नोट इंडियन म्यूजिक में नोट दोस्तों सा रे गा मा पा धा नी, ये सात नोट बनाया जाता है। लेकिन वेस्टर्न म्यूजिक में दोस्तों वो लोग सा रे गा मा पा धा नी सा नहीं कहते हैं, वो ए बी सी डी कहते हैं। तो जैसे हमारे यहाँ सात नोट है, सात सुर है, तो वेस्टर्न म्यूजिक में भी दोस्तों सात सुर ही है। तो ऐसे हमको समझना है वो नाम क्या है, इस ऐसे ए तक समझेंगे। तो देखिए दोस्तों A B C D E F G and A, मतलब ये ए और ये ए सेम है, सिर्फ इसका सुर अलग है। ये लोअर ऑक्टेव का लोअर मतलब लो पिच का ए है और ये हाई पिच का ए टोन है, ए नोट है। ए के बाद दोस्तों अगर मैं सात नोट को समझूं तो एक दो तीन, मैं इसको क्लियर कर देता हूँ। यहाँ से यहाँ तक आप देखिए एक बार, ये सात नोट हो गया दोस्तों, A B C D E F G. G के बाद फिर से ए आ जाता है दोस्तों, फिर से ये कंटिन्यू होगा A B C D E F G, G के बाद फिर से ए आ जाएगा। वेस्टर्न म्यूजिक में दोस्तों ये ए से लेके जी तक ये सात नोट रहता है दोस्तों। और तो फिर ये ये तो व्हाइट नोट हो गया दोस्तों, मतलब न्यूट्रल नोट। तो फिर ये ब्लैक नोट क्या है? ब्लैक नोट या तो फिर दोस्तों ये फ्लैट में होगा या तो फिर दोस्तों ये शार्प में होगा। ये शार्प का सिंबल है और ये फ्लैट का सिंबल है दोस्तों। अब एक चीज़ आप समझ लीजिए, हर नोट का शार्प होता है दोस्तों। ये देखिए C, C sharp, D, D sharp, लेकिन ई का दोस्तों कोई शार्प नहीं है। उसके बाद फिर एफ, एफ के बाद एफ शार्प, जी, जी के बाद जी शार्प, ए, ए के बाद ए शार्प, बी का भी दोस्तों शार्प नहीं है। मतलब अगर आप शार्प में जाएंगे, ई का शार्प नहीं होता है और बी नोट का शार्प नहीं होता है। तो उसी तरह दो नोट मिलेगा दोस्तों जहाँ पर आपको फ्लैट नहीं मिलेगा। तो ये एक ही नोट जो ब्लैक की होता है दोस्तों, यही एक ही नोट का दो नाम दिया है दोस्तों, sharp and flat, C sharp या फिर ये डी फ्लैट। एक ही नोट को दो नाम देने का ज़रूरत क्यों है दोस्तों? हम तो एक ही नाम दे सकते थे, क्योंकि सी शार्प को सी शार्प ही बोलेंगे, इसको डी फ्लैट क्यों बोलेंगे? ये दोस्तों हमारे जो म्यूजिशियन है, जो लोग इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं, उन लोगों के सुविधा के लिए यह किया गया है। मैं आपको समझा देता हूं अभी दोस्तों। समझ लीजिए आप सी से लेके ऊपर तक जाएंगे, मतलब, मतलब आप पिच को ऊपर करेंगे, सा रे गामा पा धा नी सा, यहाँ से यहाँ तक जाएंगे। तब दोस्तों सी, सी में मान लीजिए आप पैदल जा रहे हैं सी से ए तक, तो आप सी में है अभी, अभी सी से आपको सी शार्प में होना हो, होते हुए डी में जाना पड़ेगा। तो आप जब यहाँ से लेके सेमीटोन, एक सेमीटोन ऊपर जाएंगे तो दोस्तों इसका जो नाम है, उसका पहले का जो नोट है उसी का नाम को आपको उधार में लेना पड़ेगा और उसी नाम के हिसाब से सी नोट सी शार्प बन जाता है। फिर से आप डी में आएंगे, डी में फिर से डी शार्प, मतलब इस डी का वो उधार लेके ये शार्प नोट मतलब डी शार्प इसने बनाया। अब दोस्तों हम अगर लौट आते हैं इधर से, मतलब अब इधर से जाएंगे दोस्तों, इस सी से हम जाएंगे, इस तरफ आ रहे हैं, मतलब सा नी धा पा मा गा रे सा, मतलब ऊपर से नीचे तक आएंगे। अब दोस्तों आप सी में हैं तो सी का दोस्तों कोई फ्लैट नोट नहीं होता है। बी, उसके बाद बी में आ जाएंगे डायरेक्ट आप। अब बी से आप इधर आएंगे तो हम ए शार्प नहीं बोलेंगे इसको, हम क्या बोलेंगे इसको, ऐसे तो ये बी से इस बी तक जाएंगे, मतलब बी का जो नाम है आपको उधर में लेना पड़ेगा और बी फ्लैट हो जाएगा। उसके बाद फिर से आप ए में आएंगे और ए से फिर से आप जब जाएंगे ब्लैक नोट में तो ए का नाम उधार लेके ए फ्लैट हो जाएगा। जाने के टाइम में ये जी शार्प था, लेकिन आने के टाइम में ये फ्लैट हो गया। तो आप जिस नोट को पहले बजाएंगे उसी नोट का नाम लेके ये शार्प या फिर फ्लैट होगा। एक ही नोट का दो नाम होने का यही सिंपल रीजन है दोस्तों। अब दोस्तों आते हैं C major scalw में। C major scalw में दोस्तों कौन सा कौन सा नोट है आप एक बार देख लीजिए। C major scalw एक ऐसा मेजर स्केल है जिसके अंदर कोई फ्लैट नोट या फिर शार्प नोट नहीं लगता है दोस्तों। ये सिर्फ व्हाइट की में बजेगा और सिर्फ न्यूट्रल नोट ही इसमें यूज होगा। तो C major scalw में क्या है दोस्तों, अब देखिए यहाँ से यहाँ तक C D E F G A B, ये सात नोट को लेके C major scalw बनाया जाता है दोस्तों। उसके बाद फिर से C D E F G A B। तो दोस्तों यहाँ से यहाँ तक हो गया एक ऑक्टेव और यहाँ से यहाँ तक हो गया दो ऑक्टेव।
तो मतलब अगर आप पियानो बजाते हैं या फिर cakewalk पियानो में अगर आप नोट को बजाएंगे तो लोअर पिच और हायर पिच में, ये लोअर पिच का सारे गामा पाधा निसा है, ये हायर पिच का सारे गामा पाधा निसा है दोस्तों। अब दोस्तों हम cakewalk में, cakewalk का जो पियानो रोल है उस पियानो रोल में जाएंगे और जो नोट है वो नोट हम ड्रॉ करके रखें, वो सब देखेंगे कि कौन सा कौन सा नोट कौन सा कौन सा साउंड देता है दोस्तों। तो cakewalk में घुस गया दोस्तों। cakewalk में देखिए यहाँ से यहाँ तक मैं 12 नोट काउंट करके रखा हूँ। इधर C, D flat, D, E flat, E, F, F sharp, G, G sharp, A, B flat, B, मतलब ये फ्लैट और शार्प मिला के नाम दिया है दोस्तों। अब इसको अगर हम प्ले करेंगे तो इसका साउंड एक बार आप सुन लीजिए। तो ये ऐसा साउंड करता है दोस्तों। यहाँ से यहाँ तक 12, टोटल 12 नोट है। तो शार्प नोट और न्यूट्रल नोट दोनों मिला के जो नोट काउंट होता है दोस्तों वो है टोटल 12 नोट है दोस्तों। सब बोलते हैं कि 7 सुर बनता है, किंतु लेकिन 7 सुर तो है, लेकिन जो एक्चुअल नोट है वो 12 काउंट में आता है दोस्तों। 12 नोट होता है, जो पियानो है जो सुर है वो टोटल सुर 12 है। अब मेजर स्केल में अगर जाएंगे तब मतलब किसी सारेगामा पाधानी सा जो स्केल है उस स्केल में जाएंगे तो C major scalw दोस्तों, यहाँ से C major scalw प्ले हो रहा है, एक बार आप सुन लीजिए। सा रे गा मा पा धा नी, मतलब सी से लेके बी तक 1 2 3 4 5 6 7, ये 7 नोट में C major scalw में बना है दोस्तों। और C major scalw में आप देखिए एक भी शार्प या फ्लैट नोट नहीं है दोस्तों। तो इसीलिए C major scalw को पहले हम सीखेंगे, C major scalw को कुछ रिदम बनाएंगे और मेलोडी बनाएंगे और C major scalw के डेप्थ में जाएंगे। उसके बाद दूसरा जो मेजर स्केल है उस मेजर स्केल को हम बाद में सीखेंगे दोस्तों। तो ये था नोट के थोड़ा बहुत जान पहचान और C major scalw में कौन सा कौन सा नोट यूज़ होता है ये। आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया है दोस्तों।
दोस्तों जो लोग अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो वो जल्दी से मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे जल्द आपके आप लोगों के पास पहुंच जाए। और, अ, पास वाले में जो बेल वाला आइकॉन है उसको भी आप ज़ोर से दबा देना ताकि घंटी का आवाज़ मुझे यहाँ तक कान में सुनाई दे। और एक बात दोस्तों, अगर आप वीडियो पसंद कर रहे हो तो दोस्त लोगों में ये वीडियो ज़रूर शेयर कर देना ताकि, अ, किसी ना किसी को तो इस वीडियो से हेल्प हो ही जाएगा दोस्तों। अगर मेरी इस वीडियो में कुछ त्रुटियां या या फिर कुछ गलतियां निकल आए दोस्तों तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। और अगर ये आपको पता था पहले से भी तो भी आप आपका जो एक्सपीरियंस है वो मेरे साथ कमेंट में शेयर करना।
मेरा face book ID और instagram ID डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है दोस्तों, तो आप वहाँ पर जाके मुझे लाइक फॉलो कर सकते हैं। तो वहाँ पर भी मैं बहुत एक्टिव रहता हूँ, वहाँ पर भी बहुत सारे लोग मुझे कमेंट करते हैं, टेक्स्ट करते हैं मुझे। मैं वहाँ पर एक डिस्कशन में रहता हूँ मेरे जो सब्सक्राइबर है या फिर व्यूअर्स हैं उन लोगों के साथ। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो इतना ही, मुलाकात होगा इसका सेकेंड ट्यूटोरियल में। तब तक के लिए गुड बाय।